मध्य प्रदेश की जनता जहां एक तरफ कोरोना वायरस से परेशान है, वहीं अब इनकी परेशानियां और बढ़ाने के लिए निसर्ग चक्रवाती तूफान भी आगे बढ़ रहा है। पूर्वी अरब सागर से उठा ये डीप डिप्रेशन चक्रवाती तूफान बुधवार को महाराष्ट्र और गुजरात के तटीय इलाकों से होते हुए इंदौर संभाग में प्रवेश करेगा। यहां आने तक इस तूफान की रफ्तार 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। तूफान के खतरे को देखते हुए मध्य प्रदेश में अलर्ट जारी कर दिया गया है। इस पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी ट्वीट कर लोगों से सुरक्षित रहने की अपील की है। उन्होंने लिखा कि निसर्ग का खतरा मध्य प्रदेश पर मंडरा रहा है, ऐसे में आप सब जागरूक और सतर्क रहें, अपना और अपनों का हर संभव ध्यान रखें, सभी सुरक्षित रहें, ईश्वर से यही प्रार्थना है। इस पर मौसम विभाग का कहना है कि गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय इलाकों से होते हुए निसर्ग तूफान मध्य प्रदेश में पहुंचेगा। उन्होंने इस तूफान के असर की 5 जून तक संभावना जताई है। उन्होंने कहा कि 3, 4 और 5 जून को इंदौर उज्जैन संभाग के 15 जिलों के अलावा भोपाल में भारी बारिश हो सकती है। कुछ जगहों पर 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चलने की संभावना है। इस तूफान के खतरे को देखते हुए मौसम विभाग ने भी लोगों से अपील की है कि वो पेड़ों के नीचे खड़े न हों और अपने जानवरों को भी सुरक्षित स्थानों पर रखें, जिससे किसी तरह के जानमाल का नुकसान न हो। बताया जा रहा है कि निसर्ग तूफान उत्तरी महाराष्ट्र के तट से टकराने के बाद बड़वानी और खरगोन जिले के रास्ते इंदौर समेत पश्चिमी मध्य प्रदेश के अन्य हिस्सों में प्रवेश करेगा। तूफान के कारण बुधवार शाम से इंदौर, होशंगाबाद और उज्जैन संभाग में भारी बारिश हो सकती है, जो कि गुरुवार तक जारी रहेगी। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.